आज हम बनाएंगे बहुत ही क्विक बनने वाली lunch या डिनर कॉम्बो रेसिपी। तो सबसे पहले शुरू करते हैं dhaba style dal palak से। Dhaba style dal palak बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक चौथाई कप तुअर की दाल, इसे हम अरहर की दाल भी कहते हैं, और एक चौथाई कप ही यहाँ पे लिया है मसूर की दाल। आप चाहें तो इनकी जगह मूंग दाल का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये दालें यूज़ करने से ना आपके dal palak का टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। इन्हें मैंने अच्छे से धो लिया है तीन से चार बार और फिर इसे रख देंगे पंद्रह मिनट के लिए भीगने के लिए पानी में। पंद्रह मिनट बाद ये जो दालें हैं उसे डाल देंगे हम प्रेशर कुकर के अंदर और साथ ही डाल देंगे एक कप पानी। एक टीस्पून जितना नमक डाल दिया है और एक चौथाई कप इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे। अब इसे हम प्रेशर कुक करेंगे एक विसल हाई फ्लेम पर और 10 मिनट लो फ्लेम पर। जब कुकर का प्रेशर निकल जाए ना अपने आप, तब देखिए ये जो दाल है वो कितने अच्छे से बॉईल हो गया है। इसे हल्का सा मैश कर लीजिए। अब आई तड़के की बारी। तो इसके लिए मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच तेल और एक बड़ा चम्मच घी। घी से ना dal palak का स्वाद बहुत बढ़िया आता है, इसलिए इसे मिस मत कीजिएगा। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है एक चम्मच राई और जीरा। जैसे ही राई जीरा चटक जाए इसमें डाल देंगे लाल मिर्च, दो चुटकी हींग डाल दी है और साथ ही डाला है बड़ी इलायची, जिससे स्वाद बहुत बढ़िया आता है। इन सबको हल्का सा सौटे करने के बाद मैंने डाल दिया है एक प्याज, जिसे बारीक चॉप कर लिया था। प्याज को हम एक मिनट के लिए पका लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर और फिर डालेंगे एक बड़ा चम्मच लहसुन और अदरक। इन सबको मैंने कूट लिया है। आप चाहे तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास है तो, लेकिन अगर फ्रेश अदरक लहसुन यूज़ करेंगे ना तो उसका फ्लेवर और अच्छा आएगा। तीस से चालीस सेकंड के लिए भून लीजिए जब तक अदरक लहसुन का कच्चापन नहीं निकल जाता। फिर ऐड करेंगे इसमें एक टमाटर जिसे बारीक चॉप कर लिया है। साथ ही डालेंगे एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा नमक, ताकि हमारा जो टमाटर है ना वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। लो फ्लेम पर एक से डेढ़ मिनट के लिए इसे पका लीजिए। देखिए हमारे जो टमाटर है ना वो बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारा पालक। पालक का मैंने एक छोटा बंच लिया है जिसे अच्छे से धोकर बारीक चॉप कर लिया था। वैसे तो आप चाहे तो पालक आप दाल के साथ ही ऐड कर सकते हैं प्रेशर कुक करते वक्त, लेकिन इस तरीके से ऐड करने से स्वाद और अच्छा आता है। पालक को हम दो मिनट के लिए पका लेंगे। कुछ ही सेकंड में आप देखेंगे कि जो पालक है ना उसने अपना पानी छोड़ दिया है, इसलिए थोड़ा सा सौगी हो गया है हमारा मिश्रण। अब हम इसमें डाल देंगे हमारा बॉईल किया हुआ दाल। अगर आप रोज़ रोज़ सेम दाल खाकर बोर हो गए हैं ना तो इस तरीके से बनाइए।
इसके साथ अगर आप सब्ज़ी नहीं भी बनाएंगे ना तो भी आप इसे चपाती, रोटी या फिर चावल के साथ एंजॉय कर सकते हैं, इतना टेस्टी बनता है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूंगी, लगभग एक चौथाई कप, और फिर हम नमक को एडजस्ट कर लेंगे। याद रहे नमक हमने ऑलरेडी डाला हुआ है दाल पकाते वक्त भी, और फिर थोड़ा सा नमक हमें टमाटो के टाइम पे भी डाला था उसको सॉफ्ट करने के लिए। अब इसे ज़्यादा नहीं पकाना है हमें, बस कटा हुआ हरा धनिया डाल दीजिए और आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। हमारा बहुत ही स्वादिष्ट Dal palak बनकर यहाँ पे रेडी है। थोड़ा लिक्विड ही लग रहा होगा आपको यहाँ पे, लेकिन जैसे ही आप रखेंगे ना इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होगा, ये और भी थिक होते जाएगा। ये स्टेप बिल्कुल ऑप्शनल है। मैंने लाल मिर्च और घी का तड़का डाल दिया है ताकि दिखने में भी अच्छा लगे। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। आप बढ़ते हैं नेक्स्ट रेसिपी की ओर, जो है jeera rice प्रेशर कुकर में। jeera rice बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक कप बासमती चावल। जब भी मैं बासमती चावल को स्टोर करती हूँ ना तो उसमें काली मिर्च या फिर लौंग ज़रूर ऐड करती हूँ ताकि इसमें कीड़े ना लगे। आप चाहे तो ये खड़े मसाले ऐसे ही रहने दे सकते हैं, हमारे चावल में बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाएगा, लेकिन आप चाहे तो इसे हटा भी सकते हैं। अब हम इन चावलों को तीन से चार बार अच्छे से धो लेंगे। धोने के बाद जो बचा हुआ पानी है उसे फेंक देंगे और इसे ऐसे ही साइड में रख देंगे। हमें इन चावलों को भिगाना नहीं है। यहाँ पे यहाँ पे एक प्रेशर कुकर ले लिया है जिसमें मैं डाल दूंगी डेढ़ टेबलस्पून घी के। आप चाहें तो इसे तेल में भी बना सकते हैं, बट घी में इसका जो स्वाद है वो बहुत अच्छा आता है। साथ ही डाल देंगे कुछ खड़े मसाले, जैसे कि मैंने यहाँ पे डाला है दालचीनी और एक बड़ा चम्मच जीरा। कुछ ही सेकंड्स में जो जीरा है वो चटकने लगा है, ब्राउन हो गया है इसका कलर और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। अब हमने जो चावल धो के रखे थे ना साइड में, उसे ऐड कर देंगे इसके अंदर। और चावल ऐड करने के बाद इसे हम दो मिनट के लिए सौटे कर लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। ऐसा करने से हमारे जो राइस है ना वो एकदम खिले खिले बनकर तैयार होंगे। बहुत ज़्यादा मिक्स मत कीजिए यहाँ पे, वरना हमारे जो चावल है ना वो टूट सकते हैं, इसीलिए एकदम हल्के हाथों से इसे मिक्स कर लीजिए। जब हम प्रेशर कुकर में राइस बनाते हैं ना तो चावल का जो कलर है वो थोड़ा डल हो जाता है। इसका कलर बिल्कुल वाइट रहे रेस्टोरेंट के जैसा, इसलिए इसमें एक चम्मच लेमन जूस ऐड किया है। साथ ही डाल देंगे आधा चम्मच के जितना सॉल्ट यानी कि नमक। अच्छे से मिक्स कर लीजिए और अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो एक कप चावल के लिए यहाँ पे मैंने डेढ़ कप पानी लिया है। मैंने यहाँ पे 250 ml का मेजरिंग कप इस्तेमाल किया है। आपके पास जो भी कप हो आप उसके हिसाब से पानी और चावल को मेजर कर सकते हैं। हल्के हाथों से हम इसे मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसे प्रेशर कुक करेंगे।
चावल को पका लेंगे एक विसल हाई फ्लेम पर और पाँच मिनट लो फ्लेम पर। और जैसे ही पाँच मिनट हो जाए ना, गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए और इसका जो प्रेशर है उसे अपने आप रिलीज़ होने दीजिए। पाँच मिनट से ज़्यादा बिल्कुल ना पकाइएगा, वरना आपके जो राइस है वो थोड़े से मशी हो सकते हैं और हो सकता है नीचे से हल्का सा जल जाए, इसीलिए बराबर पाँच मिनट ही पकाइए। कुकर का जो प्रेशर है वो भी अपने आप रिलीज़ हो गया है और हमारे खिले खिले jeera rice यहाँ पे बनकर रेडी हैं। जैसे ही हम प्रेशर कुकर का ढक्कन ओपन करेंगे ना, राइस को ज़्यादा डिस्टर्ब मत कीजिए वरना वो मशी हो जाएंगे। हल्का सा इसे ठंडा होने दीजिए पाँच मिनट के लिए, उसके बाद इसे चलाइए। इसमें मैंने ऐड कर दिया है कटा हुआ धनिया पत्ता और मिक्स कर लिया है। आपकी मनपसंद सब्ज़ी या दाल तड़का के साथ इसे एंजॉय कीजिए और मुझे बताना भूलिएगा मत कि रेसिपी कैसी बनी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना भूलिएगा नहीं। Thank you very much.